स्वागत है आप सभी लोगों का Law Wallah पे। मैं हूं इसरा खान और आप लोगों के साथ मैं Law Wallah पे फाउंडेशन बैच पे CPC कवर कर रही हूं। आज CPC के अंदर हम CPC का एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कवर करने वाले हैं। I am sure जितने भी प्रैक्टिस करने वाले लोग अभी मुझे देख रहे हैं उनको पता होगा इस कॉन्सेप्ट के बारे में। बेसिकली आज के सेशन में हम लोग पढ़ने वाले हैं केवियाट के बारे में और CPC के अंदर केवियाट का जो प्रोविजन है वो Section 148A में दिया हुआ है, जिसको अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1976 से ऐड किया गया था। तो CPC में तो एक केवियाट का जो प्रोविजन दिया हुआ है वो इससे रिलेटेड है कि जो भी इंसान जिसको लगता है कि किसी भी केस में, किसी भी मैटर में उसके अगेंस्ट सूट इंस्टीट्यूट किया जा सकता है या, या कर दिया गया है और उस केस में उसको इंटीमेशन चाहिए, यानी कि उस केस में क्या चल रहा है उसको एक नोटिस चाहिए उसका, तो वो एक केवियाट पिटिशन कोर्ट में दाखिल कर सकता है। केवियाट का लिटरल मतलब क्या होता है? टू बी अवेयर। इसको हम लोग अच्छे से आज के सेशन में कवर करने वाले हैं। सबसे पहले डेली टारगेट्स देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग आज के सेशन में Section 148A कवर करने वाले हैं। साथ ही साथ जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको भी कवर करेंगे। एक्चुअली ये जो कॉन्सेप्ट है ये आपके प्रीलिम्स यानी कि एमसीक्यू फॉर्मेट्स के जो क्वेश्चंस आते हैं उसमें कई बार पूछा गया है by the examiners. Competitive exam में कई बार पूछा जाता है, जहां पे भी CPC पूछी जाती है Section 148A जरूर पूछा जाता है। तो अगर हम लोग एक एग्जाम्पल से समझना चाहें कि केवियाट क्या होता है, मान के चलिए कोई प्रॉपर्टी है और उस प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई डिस्प्यूट चल रहा है किसी सूट में, किसी भी, अ, केस में कोई डिस्प्यूट चल रहा है इस प्रॉपर्टी से रिलेटेड, तो क्या करते हैं आप एक सूट इंस्टीट्यूट करते हैं। सूट इंस्टीट्यूट करते हैं किसके खिलाफ? एक्स के खिलाफ। आपके और एक्स के बीच में एक सूट इंस्टीट्यूट किया जाता है। मान के, मान के चलिए उस सूट में आपके फेवर में एक डिक्री पास हो जाती है, आप डिक्री होल्डर हो जाते हैं, आप डिक्री होल्डर हो जाते हैं। अब आपके, अ, फेवर में एक डिक्री पास हो गई, आप डिक्री होल्डर हो गए, आप जीत गए इस केस में। लेकिन जो एक्स पार्टी है आपको ये पता नहीं और एक्स पार्टी एक अपील फाइल कर देती है आपके अगेंस्ट, एक अपील आपके अगेंस्ट अपील में चली जाती है। अब यहाँ पे जो एपेलाट कोर्ट है, इस एपेलाट कोर्ट में क्या चल रहा है इसके बारे में आपको कोई भी नॉलेज नहीं है, आपको कोई भी नॉलेज नहीं है कि इस कोर्ट में क्या, अब अपील में जब मैटर जाता है तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो सुनवाई जिस पॉइंट पे हो जाती है। अब उस पॉइंट पे आपको कोई भी नॉलेज नहीं है कि क्या चल रहा है, तो आप ऐसे केसेस में, या फिर आपको लग रहा है किसी भी प्रॉपर्टी से रिलेटेड मैटर है, कोई भी प्रॉपर्टी से रिलेटेड मैटर है, मान के चलिए किसी भी लैंड या प्रॉपर्टी से रिलेटेड मैटर है, कोई कॉन्ट्रैक्चुअल मैटर है अगर।
तो ऐसे केसेस में आपको लग रहा है कि आपके अगेंस्ट एक्स पार्टी जो है वो सूट ला सकती है, सूट फाइल कर सकती है या कर दिया है, दोनों ही केस में, यानी कि सूट फाइल हो गया है या हो सकता है इन फ्यूचर, फ्यूचर में हो सकता है, तो ऐसे केसेस में भी आप केवियाट को फाइल कर सकते हैं कोर्ट में। और ऐसे में जब आप केवियाट फाइल कर देते हैं तो ऐसे केसेस में ये बाउंड हो जाता है कोर्ट, साथ ही साथ जो पार्टी जिसके अगेंस्ट आप केवियाट फाइल कर रहे हैं वो पार्टी भी उस सूट में बाउंड हो जाती है कि आपको उस एप्लीकेशन का जो वो लेके आई है, और कोर्ट ये बाउंड हो जाता है जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जो भी एप्लीकेशन है वो आप तक पहुंचे, ठीक है, आपको उस चीज़ का नोटिस मिले। तो केवियाट का कॉन्सेप्ट जो है वो बेसिकली इसीलिए होता है कि कोई भी पार्टी जो है वो एक्स, कोई भी मैटर जो है एक्स पार्टी हर्ड ना हो, यानी कि जो फंडामेंटल प्रिंसिपल है हमारा ऑडी अल्टरम पार्टम का, उसको कहीं ना कहीं ये प्रोटेक्ट करता है, दोनों ही पार्टीज को हियर करा जाए और किसी भी केस में कोर्ट एक्स पार्टी ना प्रोसीड कर जाए, और अगर प्रोसीड कर रहा है तो केवियाट के हेल्प से वो जो पार्टी है जिसके अगेंस्ट कोई ऑर्डर इशू किया जा रहा है, कोई जजमेंट पास हो रहा है, उसको भी इस बात का नोटिस हो और वो भी अपना पक्ष रख पाए। I hope clear हो आपको। अब देखिए, अगर हम लोग इसके मीनिंग की बात करें, लिटरल मतलब की बात करें, डिक्शनरी मीनिंग की केवियाट की, तो वो क्या होता है बेसिकली CPC में इसको डिफाइन नहीं किया गया है। अगर इसका लिटरल मीनिंग देखें तो इसका मतलब होता है बी अवेयर, यानी कि दूसरे पार्टी को इस बात का नोटिस हो, दूसरे पार्टी को इस बात की नॉलेज हो कि कोर्ट में क्या चल रहा है उसके अगेंस्ट। तो basically it is been derived from the Latin word be aware, और इस कॉन्सेप्ट को CPC में Section 148 के तौर से इसको इन, इंक्लूड किया गया था। अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1976 ने इसको इंसर्ट किया था in the civil procedure code. अब देखिए, अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें इसका डिक्शनरी मीनिंग, तो डिक्शनरी मीनिंग कहता है कि एक केवियाट क्या होता है, एक एंट्री होता है which is made in the books of offices, चाहे वो रजिस्ट्री हो चाहे वो कोर्ट हो, कोर्ट के बुक्स में यानी कि कोर्ट के रजिस्टर्स में, कोर्ट के ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में, basically the official records, court के ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में इसको मेंटेन किया जाता है, इसको इंसर्ट किया जाता है, इसको मेंशन किया जाता है। और ये किस लिए किया जाता है? इसीलिए किया जाता है कि कोई भी स्टेप ना लिया जाए उस पर्सन के अगेंस्ट जिसने केवियाट को लॉन्च किया है, केवियाट को, केवियाट एप्लीकेशन, केवियाट पिटिशन को फाइल किया है कोर्ट में। बात समझ में आ गई? तो एक एंट्री होती है जो कोर्ट के रिकॉर्ड्स में होती है कि अच्छा इस इंसान ने ये केवियाट लॉन्च किया है, तो अगर इसके अगेंस्ट कोई सूट इंस्टीट्यूट किया जा रहा है तो उसको प्रॉपर नोटिस दे दिया जाए। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट केस लॉ है जहां पे डिफाइन करा गया केवियाट को। निर्मल चंद वर्सेस गिरिंद्रा, गिरिंद्रा नारायण, बहुत इंपॉर्टेंट केस है। इसमें डिफाइन किया गया कि केवियाट वर्ड क्या होता है। केवियाट बेसिकली एक कॉशन होता है, एक वार्निंग होती है।
जो कि एक पार्टी जो है कोर्ट को देती है कि अगर कोई भी सूट इंस्टीट्यूट किया जा रहा है उसको इस बारे में नॉलेज हो, और मोर इम्पॉर्टेंटली कोई भी रिलीफ, कोई भी एक्शन नहीं लिया जाएगा केवियाटर के अगेंस्ट, और कोई भी रिलीफ नहीं दी जाएगी एप्लीकेंट को जब तक कि नोटिस नहीं दिया जाता है by the person who has filed the caveat, यानी कि बाय the केवियाटर। समझ में आ गया? तो बेसिकली नोटिस का जो मेन कॉज होता है, मेन रीजन केवियाट को फाइल करने का ये होता है कि प्रॉपर नोटिस हो दोनों ही पार्टीज को। कौन लॉन्च करता है केवियाट? केवियाटर लॉन्च करता है। The person who lodges the caveat is known as the caveator. और जो पर्सन जिसको इंटीमेट किया जाता है कि आप एप्लीकेशन के बारे में जो भी नोटिस है वो केवियाटर को देंगे, the other party कौन है वो? वो होती है केवियाटी। क्लियर हो गई बात? तो बेसिकली ये जो केवियाट है ये कोर्ट को दिया जाता है, कोर्ट में फाइल किया जाता है और कोर्ट से कहा जाता है कि अगर कोई भी सूट इंस्टीट्यूट होता है तो हमें नोटिस देंगे, साथ ही साथ कोई अगर रिलीफ आप देना चाह रहे हैं तो आप अदर पार्टी को नहीं देंगे जब तक कि हमें इंटीमेशन नहीं होता है इस पॉइंट पे। तो केवियाट अगर हम लोग देखें तो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है दोनों ही पार्टीज को प्रॉपर हर्ट करने के लिए, और more importantly ex parte court ना प्रोसीड करे। कई बार हम लोगों ने देखा है जब डिफेंडेंट नहीं आ पाता है तो कोर्ट क्या करता है, एक्स पार्टे प्रोसीड कर जाता है और उसको हियर करे बगैर ही आगे नेक्स्ट स्टेप ले लेता है। तो उस स्टेप को रोका जाता है इसीलिए ताकि दोनों ही पार्टीज को इक्वली हियरिंग का ऑप्शन अपॉर्चुनिटी मिले। अब यहाँ पे अगर हम लोग ऑब्जेक्ट की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट है इसका ऑब्जेक्ट जानना, क्यों लेजिस्लेट किया गया। सबसे पहले जो इंटरेस्ट होता है, interest of the person against an order that may be passed against him. कोई भी ऐसा पर्सन जिसके अगेंस्ट कोई ऑर्डर करा जा सकता है बाय the court, कोई भी ऑर्डर कोर्ट कर सकता है या कोई भी सूट इंस्टीट्यूट किया जा सकता है और उसके बाद कोई ऑर्डर या जजमेंट पास किया जा सकता है उसके अगेंस्ट, तो उस पर्सन को प्रोटेक्ट करता है केवियाट। साथ ही साथ मल्टीप्लिसिटी ऑफ प्रोसीडिंग को भी प्रिवेंट करता है। किस प्रकार प्रिवेंट करेगा, देखिए अब मान के चलिए एक्स पार्टे कोर्ट प्रोसीड कर गया, अब क्या ऑप्शन है, अब एक नए तरीके से सूट इंस्टीट्यूट किया जाएगा, एक नए तरीके से जो प्रोसीडिंग है वो चलेगी। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए बेसिकली हम लोगों ने इसको देखा था ऑर्डर नाइन, ऑर्डर नाइन के रूल सिक्स में जब एक्स पार्टे प्रोसीड कर जाता है तो क्या ऑप्शन होता है, तो वो हम लोगों ने कवर करा हुआ है ऑलरेडी। तो यहाँ पे अगर कोर्ट एक्स पार्टे प्रोसीड कर गया मान के चलिए, या उसने हियर नहीं करा ऑपोजिट पार्टी को, तो ये और सारी प्रोसीडिंग्स को उभार के लाएगा, नई नई प्रोसीडिंग्स को लेके आएगा। तो इसीलिए इससे बेटर है कि आप केवियाट पिटिशन फाइल कर दो, और कोई भी सूट अगर आपके अगेंस्ट इंस्टीट्यूट होगा तो आपको उस पर्टिकुलर केस में नोटिस मिल जाएगा, इंटीमेशन मिल जाएगा। साथ ही साथ मेन ऑब्जेक्ट जैसा कि मैंने बताया, no orders to be passed ex parte. साथ ही साथ it is, uh, the main object is to enable the caveator to be heard before any orders are passed. आप कम से कम उसका जो पक्ष है, केवियाटर जो केवियाट लेके आया है कोर्ट में, कम से कम आप उसको, उसका जो पक्ष है उसको सुन पाए। क्लियर हो गई बात? आगे बढ़ते हैं। Who may lodge a caveat? Main, uh, जो बात यहाँ पे ये होती है कि भाई लॉज कौन सक-, कर सकता है केवियाट, क्या कोई भी इंसान कर सकता है? तो आइए समझते हैं। सबसे पहले he must be a person claiming right to appear before the court on hearing application, यानी कोई भी एप्लीकेशन पे उसके पास राइट टू अपीयर हो कि कहाँ पे अपीयर करने का, before the court. So he must be having an right to appear before the court. साथ ही साथ any person who is going to be affected by the interim order, भले ही वो थर्ड पार्टी क्यों ना हो, भले ही वो थर्ड पार्टी क्यों ना हो, उसके पास राइट होना चाहिए किस चीज़ का कि अपीयर करे, पहली बात तो ये, और दूसरी बात ये may be a third party, लेकिन he must be affected by the order. अगर उस ऑर्डर, उस जजमेंट के अगेंस्ट, अगर उसके अगेंस्ट पास होता है तो वो भी अफेक्ट होगा उस ऑर्डर से, तो वो भी एक केवियाट को लॉन्च कर सकता है। और क्यों ना करे, अगर मान के चलिए मैं किसी भी, अ, सूट में पार्टी नहीं हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि अगर उस प्रॉपर्टी के अगेंस्ट कोई ऑर्डर पास हो जाता है तो मैं भी उससे अफेक्ट होंगी, तो मैं भी केवियाट एप्लीकेशन फाइल कर सकती हूँ। Strangers to a proceeding can not lodge a caveat. Lodge जहाँ पे वर्ड आता है वहाँ पे एफ आई आर कनेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन तुरंत ही बन जाता है, क्या, अ, क्या ना स्ट्रेंजर लॉज अ केवियाट, तो यहाँ पे स्ट्रेंजर जो है वो, अ, केवियाट को लॉज नहीं कर सकता, याद रखिएगा। साथ ही साथ किसी भी केस में सिर्फ नेसेसरी पार्टी नहीं बल्कि प्रॉपर पार्टी भी केवियाट लॉज कर सकती है। नेसेसरी पार्टी और प्रॉपर पार्टी हम लोगों ने कौन से ऑर्डर में कवर करा हुआ है, कमेंट सेक्शन में शेयर करिएगा। All the, uh, law students have to share in the comment section कौन से के, uh, कौन से ऑर्डर में हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, और बताइएगा कि नेसेसरी पार्टी क्या होती है और प्रॉपर पार्टी क्या होती है, और जिसको भी इस बारे में नॉलेज होगी वो आई थिंक पढ़ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। When a caveat may be lodged, अब सवाल उठता है कि भाई केवियाट कौन से स्टेज पे आप फाइल करोगे, कौन से स्टेज पे आप लॉन्च करोगे? तो बेसिकली जब जजमेंट जनरली कब आप लॉन्च करोगे, जनरली, जनरली आप उसको तब लॉन्च करोगे जब जजमेंट प्रोनाउंस हो चुका है, जब ऑर्डर पास हो गया है जनरली। लेकिन एक्सेप्शनल केसेस में बिफोर प्रोनाउंसमेंट ऑफ जजमेंट भी आप कर सकते हो, यानी कि तभी कहा गया है सूट इंस्टीट्यूट हो गया है, सूट इज इंस्टीट्यूटेड।
और it is about to be instituted, दोनों ही केस में जो है, जो केवियाट है वो लॉन्च किया जा सकता है। समझ में आ गई बात? तो आफ्टर द जजमेंट और ऑर्डर हैज प्रोनाउंस्ड और even in exceptional cases before the judgment और order has been made. Form of caveat क्या होगा, किस प्रकार आप एक केवियाट, मान के चलिए आपके प्रॉपर्टी के अगेंस्ट कोई डिस्प्यूट चल रहा है और आपको लग रहा है कि अदर पार्टी जो है वो मेरे अगेंस्ट एक सूट इंस्टीट्यूट करेगी और हो सकता है उसको भी बेनिफिट मिल जाए, तो ऐसे केसेस में आपको एक केवियाट फाइल करना है, लॉन्च करना है कोर्ट में, तो उसका पर्टिकुलर फॉर्म क्या होगा, what is the prescribed form by law, law कौन से फॉर्म को बताता है केवियाट किस प्रकार फाइल करेंगे। तो एज सच कोई भी specific form for lodging caveat नहीं दिया गया है CPC के अंदर। जिस प्रकार हम लोगों ने देखा है किस तरह से प्लेंट लेके आएँगे, डब्ल्यू एस लेके आएँगे, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी हुई है, लेकिन केवियाट के बारे में कोई भी फॉर्म नहीं दिया है। और जितने भी फॉर्म है वो CPC की बेयर एक्ट जब आप लोग देखोगे तो उसके अपेंडिक्स बी में दिए हुए हैं, ज़्यादातर जितने भी फॉर्म्स हैं तो उसके अपेंडिक्स बी में दिए हुए हैं। बट अब यहाँ पे दूसरा पॉइंट देखिए, but it may be filed in the form of petition. जिस प्रकार एक पिटिशन फाइल की जाती है उस प्रकार आप एक केवियाट भी लॉन्च कर सकते हो। किस तरह से करेंगे देखिए, in the high court of Delhi at New Delhi caveat number 2017 इस तरह से फाइल होगी। Arising out of the judgment and order dated this so and so, suit number ये था, टाइटल ये था, passed by this civil जज इन द मैटर ऑफ, इस प्रकार जिस तरह से एक पिटिशन फाइल किया जाता है उस तरह से फाइल होगा। बस चेंजेस क्या होंगे, यहाँ पे केवियाट की एक हेडिंग जो है वो ऐड कर दी जाएगी। तो जितने भी प्रैक्टिसिंग लोग हैं यहाँ पे जो प्रैक्टिस कर रहे हैं वो बता सकते हैं अच्छी तरीके से। कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करिएगा कि क्या है प्रोसीजर केवियाट को फाइल करने का। आगे बढ़ते हैं, where the caveat may be filed. अब सवाल ये उठता है कि कैसे होता है, कब होता है, कौन करता है, ये तो क्लियर हो गया, लेकिन कहाँ पे फाइल होगी? तो civil court of original jurisdiction. अब इस civil court of original jurisdiction में ट्रिब्यूनल्स भी आते हैं, जितने भी, जितने भी फोरम हैं, लॉ फोरम, वो सारे ही सिविल कोर्ट के ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में आ जाते हैं। साथ ही साथ आपको एपेलाट कोर्ट मिलेगा, हाई कोर्ट मिलेगा और सुप्रीम कोर्ट मिलेगा। तो केवियाट इन सारी ही स्टेजेस पे फाइल किया जा सकता है। कौन से केसेस में, याद रखिएगा सिविल केसेस में, क्योंकि क्रिमिनल केसेस में केवियाट को लॉन्च करने का कोई भी अधिकार नहीं होता है, कोई भी राइट नहीं है क्रिमिनल केसेस में आपको केवियाट फाइल करने का, केवियाट का पिटिशन दायर करने का कोर्ट में। क्रिमिनल केसेस में ऐसा नहीं होता है, लेकिन सिविल केसेस में ऐसा आपको ऑप्शन मिला है।
क्रिमिनल केसेस में एक्चुअली होता यह है कि जो अपील का जो प्रोविजन है वो इतना ज़्यादा एलैबोरेट है, और क्रिमिनल केसेस में यूजुअली जो ऑपोजिट पार्टी होती है उसको केस का इंटीमेशन होता ही होता है, एक कॉमन सेंस की बात अगर देखी जाए। और civil cases क्योंकि property, land, contract, maintenance, divorce related होते हैं, तो ऐसे केसेस में क्या होता है, यूजुअली ऑपोजिट पार्टी को केस का इंटीमेशन, केस में क्या चल रहा है, अपील में क्या हो रहा है, ये सारी चीज़ें नहीं पता होती हैं। तो ऐसे केसेस में ये ऑप्शन दिया होता है कि civil cases में आप केवियाट को फाइल कर सकते हो। अब यहाँ पे राइट्स और ड्यूटीज़ की बात करी जाए, अगर हम लोग केवियाटर की राइट और ड्यूटी की बात करें तो उसकी केवियाटर यानी कि the person, person lodging caveat, उसकी क्या ड्यूटी होती है? He has a duty to serve a notice of the caveat on the person by whom an application has been made or it is expected to be made. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यानी कि जो बेसिकली उस केस की ऑपोजिट पार्टी है, उस केस की ऑपोजिट पार्टी को आप, आप ये बताओगे कि आपने एक केवियाट फाइल किया है, उसको केवियाट के बारे में ये नोटिस दोगे on the person by whom an application, यानी कि उस पार्टी ने जिसने एप्लीकेशन किया है, चाहे वो अपील से रिलेटेड हो, चाहे वो जिस भी, अ, पॉइंट पे हो, उस पार्टी को आप ये बताओगे कि आपने केवियाट फाइल किया है। अब एप्लीकेंट जो होता है, जिसने एप्लीकेशन दिया है, जिसको आप ये नोटिस दे रहे हो केवियाट के बारे में, उसकी क्या ड्यूटी बनती है? उसकी ड्यूटी ये बनती है, इसकी बहुत इंपॉर्टेंट ड्यूटी है, उसकी ड्यूटी ये बनती है, उसकी ड्यूटी ये बनती है कि he has to furnish the caveator the copy of the application made by him along with the papers, all those important papers, all those important documents जिस पे उसका वो एप्लीकेशन जो है वो रिलाई कर रहा है। तो ये एप्लीकेंट की ड्यूटी होती है कि वो केवियाटर को, यहाँ पे केवियाटर को क्या करेगा, वो ये इंटीमेशन देगा by, uh, serving the application, the documents जिसके ऊपर उसका केस जो है वो रिलाई कर रहा है। कोर्ट के बारे में अगर हम लोग बात करें, कोर्ट के ऐसे केसेस में क्या ड्यूटी होती है? He has a duty, the court has a duty to serve the notice of application. इस एप्लीकेशन का जो सर्व किया गया है कोर्ट का, कोर्ट को, और ऐसे केसेस में जहां पे केवियाट पिटिशन ऑलरेडी फाइल्ड है, लॉज्ड है कोर्ट में, तो कोर्ट क्या करेगा, वो केवियाटर को इस पर्टिकुलर केस में नोटिस देगा। तो यहाँ पे अगर हम लोग समझना चाहें तो इजीली आप समझ सकते हो, तीन बातें हम लोगों ने देखी। यहाँ पे जो तीन बातें हैं वो हम लोग एक बार समझ लेते हैं। पहली बात, यहाँ पे एक केवियाट पिटिशन जो है केवियाट पिटिशन फ़ाइल किया गया किसके द्वारा? उस पार्टी के द्वारा जिसको लग रहा है कि उसके अगेंस्ट एक सूट इंस्टीट्यूट हो चुका है या हो सकता है, ठीक है, हो सकता है, तो वो केवियाट पिटिशन फाइल करेगा। अब इस पिटिशन का जो है नोटिस वो किसको देगा? ऑपोजिट पार्टी को देगा, ऑपोजिट पार्टी को देगा। और वो ऑपोजिट पार्टी कौन होगी? जो कोर्ट में एक एप्लीकेशन फाइल करी होगी, इसके अगेंस्ट, इस पार्टी के अगेंस्ट एप्लीकेशन इसने फाइल किया होगा। अब इसको नोटिस दिया जाएगा। ऑपोजिट पार्टी की क्या ड्यूटी बन रही है? ये जो एप्लीकेशन है इस चीज़ का नोटिस किसको देगा? इस चीज़ का नोटिस मिलेगा केवियाटर को, यानी कि जिस पार्टी ने केवियाट लॉन्च किया है। क्लियर हो गई बात। अब कोर्ट की यहाँ पे क्या ड्यूटी बनती है? कोर्ट की यहाँ पे क्या ड्यूटी बनती है? कोर्ट की ड्यूटी ये बनती है कि यहाँ पे केवियाटर को ये जो एप्लीकेशन फाइल किया गया है कोर्ट में, इसका भी इंटीमेशन दे दे। तो बेसिकली यही है जो आपकी समझने की बात है। क्लियर हो गई। अब अगर हम लोग बात करें टाइम लिमिट की, ठीक है, यहाँ पे लाइफ क्या होता है? Life span of caveat. Caveat का लाइफ स्पैन क्या होता है? कई बार इससे सवाल पूछा गया है। तो ये 90 डेज का टाइम स्पैन होता है जिस दिन आप केवियाट को फाइल करोगे, from filing, from the day of lodging caveat, वहां से 90 डेज का टाइम पीरियड होता है, यानी कि 90 डेज तक ही ये अलाइव रहेगा। आपको मान के चलिए किसी, किसी भी मैटर में आपके बीच में ए और एक्स के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है और आपको लग रहा है कि ये सूट इंस्टीट्यूट कर सकता है आपके खिलाफ, तो आप कोर्ट में जाते हैं और कोर्ट में जाके आप एक केवियाट पिटिशन फाइल कर देते हैं। केवियाट पिटिशन फाइल करने के बाद मान के चलिए 90 दिन तक की, 90 डेज तक की कोई, कोई भी एक्शन नहीं लिया गया, और जो एक्शन लिया गया वो नाइन्टी फर्स्ट डे पे लिया गया, 91 डेज गुजर गए, तो ऐसे केसेस में आपका जो केवियाट पिटिशन है वो डेड है। अब इस टाइम पे आप, आपको कोई भी नोटिस नहीं दिया जाएगा, तो यहाँ पे आपको फिर से केवियाट पिटिशन फाइल करना होगा इसको रिवाइव करने के लिए। इसको आप रिवाइव कर सकते हो नाइन्टी फर्स्ट डे पे। मान के चलिए अगर कोई सूट इंस्टीट्यूट हो सकता है आपके अगेंस्ट और आपको ये लग रहा है, तो 90 डेज का जब टाइम पीरियड एक्सपायर कर जाएगा तो आपको इसको फिर से एक रीफाइल करना पड़ेगा और उसको रिवाइव करना पड़ेगा। ये टाइम लिमिट की बात करी गई और इसके बारे में कई बार क्वेश्चन पूछा गया, याद रखिएगा।
अब अगर हम लोग सेक्शन की बात करें, CPC क्या कहता है इसको समझते हैं। Section 48A 1976 के अमेंडमेंट एक्ट से ऐड किया गया, ये याद रखिएगा। क्लॉज 1 कहता है where an application is expected to be made, पहली बात, और has been made in a suit or proceeding instituted or about to be instituted in a court, any person claiming a right to appear before the court on hearing of such application may lodge a caveat in this respect. Clause 2 कहता है where a caveat has been lodged under subsection 1, the person by whom the caveat has been lodged, caveator, shall serve a notice of caveat by a registered post. Registered post के माध्यम से आप भेजोगे। Acknowledgement due on the person by whom the application has been made, has been or expected to be made under subsection 1. तो यहाँ पे नोटिस की बात करी है, नोटिस ऑफ केवियाट कौन देगा? केवियाटर देगा। क्लियर? क्लॉज 3 कहता है where, where after a caveat has been lodged under subsection 1, any application is filed in any suit or proceeding, the court shall serve a notice of the application on the caveator. तो अगर कोई भी एप्लीकेशन जो बनाया गया है अगेंस्ट द केवियाटर, इसको सर्व किया जाएगा ऑन द केवियाटर। ये कोर्ट की ड्यूटी है। सबसेक्शन 3 क्या बताता है? कोर्ट की ड्यूटी बताता है। 4 में देखिए, where a notice of any caveat has been served on the applicant, he shall forthwith furnish the caveator at caveator's expense. तो यहाँ पे पैसा किसका होगा ब्रो? पैसा कौन देगा? केवियाटर देगा। ठीक है, caveator's expense with a copy of application, application की कॉपी देगा, साथ ही साथ डॉक्यूमेंट्स देगा और copies of any paper और document which has been made और may be filed by him in support of his application. अपने एप्लीकेशन को जिसके ऊपर बेस कर रहा है और रिलाई कर रहा है, यानी कि एप्लीकेशन और डॉक्स दोनों ही ये देगा किसको? केवियाटर को। क्लॉज 5 कहता है where a caveat has been lodged under subsection 1, such caveat shall not remain in force. तो यहाँ पे टाइम बताया गया है क्लॉज 5 में, uh, after the expiry of 90 days from the date on which it was lodged, unless application referred to in subsection 1 has been made before the expiry of the said period. तो बेसिकली यहाँ पे टाइम पीरियड जो है वो क्लॉज 5 में बताया गया है। ये पाँचों क्लॉज याद रखिएगा, कई बार 148 सब क्लॉज 5 से भी क्वेश्चन पूछा गया है कि कहाँ पे टाइम पीरियड बताया गया है, तो 148 ए सब क्लॉज 5। क्लियर हो गई बात। अब देखिए क्वेश्चन पे आ जाते हैं। The duration of existence of caveat files under, uh, the CPC 1908 is, क्या ड्यूरेशन है, टाइम पीरियड क्या है? A 60 days, B 30 days, C nine, 120 days, D 90 days. Question number 1 का जवाब कमेंट सेक्शन में दीजिए। Question number two, caveat under CPC may be lodged. A, when the suit is instituted. B, proceeding is instituted. C, suit is about to be instituted. D, suit or proceeding is instituted or about to be instituted. Comment section में इस पॉइंट का जवाब दीजिए। तो I think caveat का जो कॉन्सेप्ट था बहुत बढ़िया तरीके से हम लोगों ने कवर कर लिया है। याद रखिएगा सीआरपीसी में या क्रिमिनल प्रोसीडिंग में आप केवियाट को नहीं लॉन्च कर सकते हो अगर आपको लग रहा है। देखिए हम लोग ने क्या पढ़ा हुआ है, हम लोगों ने पढ़ा हुआ है बेल के बारे में। तो बेल में कोई भी अगर दो पार्टीज के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट अराइज होता है और ऐसे केसेस में अरेस्ट हो जाता है, अब अरेस्ट का दो केसेस हो गए, बेलेबल है नॉन बेलेबल है, वो अलग प्रोसीडिंग हो गई। लेकिन अगर पार्टी का अरेस्ट हो जाता है तो सबसे पहला केस क्या होता है, सबसे पहला स्टेप क्या होता है, सबसे पहला स्टेप होता है कि भाई वो बेल किस तरह से मिल जाए, इसमें लग जाता है। और अगर अरेस्ट नहीं हुआ है और अगर लग रहा है कि अरेस्ट हो सकता है तो एंटिसिपेटरी बेल का भी कॉन्सेप्ट है हमारे पास। उसी तरह से अगर आपको लग रहा है कि CPC में हालांकि दोनों चीज़ें डिफरेंट है, लेकिन आपको समझना है, अगर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी चाहिए है तो CPC में अगर पार्टी को लग रहा है कि यार हमारे अगेंस्ट सूट इंस्टीट्यूट हो सकता है और हमें जो भी केस में चल रहा है उसका इंटीमेशन, उसका ब्रीफ चाहिए है, तो वो केवियाट को लॉन्च कर देगा। क्लियर हो गया? तो I think I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। ये जो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़ा है, केवियाट का कॉन्सेप्ट कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी इस पॉइंट पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग सेक्शन 144 रेस्टिट्यूशन कवर करने वाले हैं, बहुत ही धमाकेदार सेक्शन है वो भी। और उसके बाद दो लेक्चर्स हमारे बच रहे हैं जिसमें हम लोग CPC के इंपॉर्टेंट सेक्शंस देखने वाले हैं और इंपॉर्टेंट ऑर्डर्स देखने वाले हैं। तो बने रहिएगा अंत तक की, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Take care and good bye.